कच्चे तेल के उत्पादक देशों के संगठन ओपेक प्लस ने उत्पादन में 20 लाख बैरल प्रतिदिन कटौती का फैसला किया है। अमेरिकी दबाव के बावजूद ओपेक प्लस ने उत्पादन में 2020 के बाद की सबसे बड़ी कटौती का फैसला किया है। इस कदम को पहले से संघर्ष कर रही वैश्विक अर्थव्यवस्था के लिए एक और झटका माना जा रहा है। बीते तीन महीनों में कच्चे तेल का मूल्य 120 डॉलर प्रति बैरल से घटकर 90 डॉलर प्रति बैरल पर आ गया है। महाराष्ट्र में राजनीतिक संकट का असली सूत्रधार और शिवसेना के संस्थापक तथा पेशे से कार्टूनिस्ट बाला साहेब ठाकरे के मंझले पुत्र जयदेव ठाकरे कल मुंबई के बांद्रा कुर्ला कॉम्प्लेक्स के एमएमआरडीए मैदान में शिवसेना के एकनाथ शिंदे गुट के मंच पर नजर आए। इस मंच से उन्होंने उपस्थित जनसमूह को संदेश भी दिया और महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री एकनाथ शिंदे के साथ मंच साझा करने के बाद जो संदेश दिया है, उससे यह स्पष्ट हो जाता है कि शिवसेना में बगावत के पीछे उनका भी विभीषण की तरह कोई न कोई किरदार अवश्य रहा होगा। जयदेव ठाकरे ने बागी गुट के मंच से अपने संदेश कहा कि एकनाथ शिंदे को अकेला मत छोड़ो। एकनाथ शिंदे किसानों और आम लोगों के लिए काम कर रहे हैं। भारत और दक्षिण अफ्रीका के बीच टीम इंडिया शिखर धवन की कप्तानी में तीन वनडे मैचों की सीरीज खेलेगी, जिसका पहला मुकाबला आज लखनऊ के अटल बिहारी वाजपेयी इकाना स्टेडियम में है। इस सीरीज के लिए श्रेयस अय्यर को उपकप्तानी की जिम्मेदारी सौंपी गई है। सीरीज का दूसरा मैच 9 अक्टूबर को रांची में खेला जाएगा। वहीं सीरीज का आखिरी मुकाबला 11 अक्टूबर को दिल्ली के अरुण जेटली स्टेडियम में खेला जाएगा। लेकिन आज लखनऊ में मैच को लेकर मौसम पर सारा दारोमदार होगा, क्योंकि कल से शुरू हुई बारिश के आज भी रुकने की संभावना नहीं है। राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ के सरसंघचालक मोहन भागवत ने जनसंख्या विस्फोट की समस्या पर चिंता जताई। संघ प्रमुख ने कहा कि भारत में जनसंख्या पर एक समग्र नीति बनाई जानी चाहिए जो सब पर समान रूप से लागू हो और किसी को इससे छूट नहीं मिले। भारत में तेजी से बढ़ती जनसंख्या को समस्याओं की बड़ी वजहों में से एक माना जाता रहा है। समय समय पर संस्थाएँ एवं विश्लेषक इस ओर इशारा करते रहे हैं। पश्चिम बंगाल के जलपाईगुड़ी जिले में दुर्गा पूजा विसर्जन के दौरान नदी में अचानक जल का स्तर बढ़ने से सात लोगों की मौत हो गई है और करीब 40 लोग लापता हैं। घटना जलपाईगुड़ी जिले के मालबाजार इलाके में माल नदी की है। रेल यात्रियों की सुविधा और अधिक भीड़ को देखते हुए रेलवे इस वर्ष छठ पूजा तक एक विशेष रेलगाड़ियों को चलाएगा। विशेष रेलगाड़ियाँ देशभर में दिल्ली पटना, दिल्ली भागलपुर, दिल्ली मुजफ्फरपुर, दिल्ली सहरसा जैसे रेलमार्गों पर स्थित प्रमुख स्टेशनों को जोड़ेगी। मेक्सिको के सैन मिगुएल टोटोलिपन में स्थित सिटी हॉल में बदमाशों ने अंधाधुंध गोलियाँ बरसाई। गोलीबारी की घटना में कम से कम 18 लोगों की मौत हो गई। मरने वालों में मेयर भी शामिल हैं। इस गोलीबारी में मरने वालों की संख्या में और इजाफा हो सकता है। इस हमले की जिम्मेदारी लॉस तेकिलेरोज नामक आपराधिक संगठन ने ली है। केरल के पलक्कड़ जिले के वडक्कनचेरी में केरल राज्य सड़क परिवहन निगम की बस के एक पर्यटक बस से टकराकर दुर्घटनाग्रस्त होने से नौ लोगों की मौत हो गई, जबकि अड़तीस घायल हो गए। पर्यटक बस एर्नाकुलम जिले में बसेलियोस विद्यानिकेतन के छात्रों और शिक्षकों को लेकर ऊटी जा रही थी। विदेशी पूंजी की आवक और एशियाई बाजारों में मिले जुले रुख के बीच आज प्रमुख शेयर सूचकांकों में सकारात्मक शुरुआत हुई।
इस दौरान 30 शेयरों वाला बीएसई सेंसेक्स पाँच सौ तेरह दशमलव दो नौ अंक चढ़कर अट्ठावन हजार पाँच सौ अठहत्तर दशमलव सात छह पर पहुँच गया और एनएसई निफ्टी एक सौ चौवन दशमलव पाँच अंक बढ़कर सत्रह हजार चार सौ अट्ठाईस दशमलव आठ शून्य पर पहुँच गया। दशहरा के खास मौके पर बॉलीवुड स्टार आयुष शर्मा ने अपनी अपकमिंग फिल्म की एक झलक लॉन्च की है। ये अनटाइटल्ड प्रोजेक्ट ए एस शून्य तीन बॉलीवुड में उनकी तीसरी फिल्म है। आयुष शर्मा की ये फिल्म रामायण के निष्कर्ष के साथ आती है, जो बुराई पर अच्छाई का प्रतीक है। हालाँकि इस फिल्म से जुड़ी डिटेल्स अब तक सामने नहीं आई है, लेकिन आयुष शर्मा ने मायथो मॉडर्न एक्शन एडवेंचर का टीजर जारी कर दिया है, जो साल 2023 में रिलीज होगी।